हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका WakeNTrade चैनल में। कल के वीडियो में मैंने आपको bullish engulfing कैंडल के बारे में जानकारी दी थी और उसमें ये भी कहा था कि आपको मैं एक bullish engulfing कैंडल जिस स्टॉक में बनी होगी उसका एक लाइव एग्जांपल भी देने वाला हूँ और उसके साथ दूसरे टेक्निकल एनालिसिस टूल्स उसका भी हम लोग कैसे यूज़ करने वाले हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो आपके सामने है बाटा इंडिया का डेली चार्ट। इसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको bullish engulfing कैंडल दिखाई दे रही है, ठीक है। ये रहा आपका डाउन ट्रेंड और उसके बाद में यहाँ पे bullish engulfing कैंडल आपको दिखाई दे रही है। पहली कैंडल रेड है, दूसरी कैंडल ग्रीन है और कल के सेशन में, कल के ट्रेडिंग सेशन में आपको बाटा ने bullish engulfing कैंडल के ऊपर भी क्लोज दिया है। तो अभी ये कंफर्म हो गया कि ये bullish engulfing कैंडल बाटा में बना है और उसका एक्टिव भी एक्टिवेट भी हो गया है। तो मैंने आपको कहा था सिर्फ bullish engulfing कैंडल होने से आप ट्रेड नहीं ले सकते, उसके साथ आपको बाकी सारे टेक्निकल टूल्स यूज़ करके आपको देखना है कि ये राइट जगह पे bullish engulfing बनी है तो ही ये इफेक्टिव आपको प्रॉफिट दे सकती है। तो पहले तो हम इसका सपोर्ट या रेजिस्टेंस ढूंढ लेते हैं, बराबर। और अभी हम वीकली टाइम फ्रेम में जाने के बाद आप ये भी देख सकते हो कि यहाँ पे भी आपको एक bullish engulfing candle weekly time period में भी दिखाई दे रही है। तो हमें ये कैंडल दो जगह पे दिखाई दे रही है, एक वीकली टाइम फ्रेम पे और डेली टाइम फ्रेम पे। ऐसा ज़्यादातर होता नहीं है, लेकिन वही चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ और वही चीज़ें सिखाने वाला हूँ कि हमें ट्रेड लेते समय क्या-क्या देखना चाहिए और अलग-अलग टाइम फ्रेम पे क्या-क्या दिखता है वो भी हमें देखना चाहिए। तो हमें ये दो, दो, दो जगह पे ये bullish engulfing दिख रही है। और अभी हम लोग मंथली टाइम फ्रेम पे जाने वाले हैं। यहाँ पे हम पूरा चार्ट एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। ये बाटा का पूरा चार्ट है। यहाँ पे हम लोग सपोर्ट ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो आप देख सकते हो एक बाटा का एक रेजिस्टेंस यहाँ पे था, ये वाला, और दूसरा रेजिस्टेंस बाटा का यहाँ पे था जो कि स्ट्रांग रेजिस्टेंस था। और ये दो रेजिस्टेंस दो रेजिस्टेंस के बीच में अभी bata India ट्रेड कर रहा है। तो लास्ट टाइम जो रेजिस्टेंस था वो इस बाटा इंडिया ने क्रॉस किया था और वही रेजिस्टेंस अभी आपको सपोर्ट का काम बाटा इंडिया के लिए कर रहा है। तो आप देख सकते हो कि ये कैंडल अभी हम डेली टाइम फ्रेम में आए हैं तो एक सपोर्ट जोन में बाटा इंडिया कंसोलिडेट करता हुआ आपको दिख रहा है और उसी जगह पे उसने एक bullish engulfing candle daily time frame पे भी बनाया है और वीकली टाइम फ्रेम पे भी बनाया है। तो आपको ये पता चल गया कि इसमें एक bullish engulfing कैंडल है डेली बेसिस पे और bullish engulfing कैंडल है वीकली बेसिस पे और स्टॉक जो है यहाँ से बाउंस करने की कोशिश कर रहा है सपोर्ट जोन से, बराबर। और और हमें इस स्टॉक में क्या क्या दिख रहा है वो हम हम एक बार देखेंगे। तो यहाँ पे मुझे एक फॉलिंग वेज का पैटर्न भी दिखाई दे रहा है। आप उसको डाउनवर्ड चैनल भी कह सकते हो, ट्रायंगल भी कह सकते हो। मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। आप यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ से मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है और ऊपर से भी मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके यहाँ पे प्लेस करने वाला हूँ। ये हो गया फॉलिंग वेज पैटर्न और इसका भी ब्रेकआउट आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रहा है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन जो है उसमें इसने इसके ऊपर क्लोजिंग दे दिया है। तो आप ये कह सकते हो कि फॉलिंग वेज पैटर्न का भी ब्रेकआउट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आप इसको फॉलिंग वेज या फिर डाउनवर्ड चैनल या फिर ट्रायंगल पैटर्न जो भी आपको ठीक लगे वो आप कह सकते हो। तो मुझे लगता है कि ये अच्छा खासा ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिला है और हमें आगे जाके इसमें अच्छे अच्छी बढ़त की गुंजाइश इसमें दिखाई दे रही है, ठीक है। और यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, तो हम इंडिकेटर्स में जाएंगे और यहाँ पे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हम प्लेस करेंगे। हम उसको सेटिंग में जाके इसका कलर में येलो कर देता हूँ और हम उस 200 ईएमए को क्या हो रहा है वो देखेंगे। तो आप एक देख सकते हैं, <coughs> सॉरी, ये 200 ईएमए के ऊपर बाटा अच्छी तरीके से सपोर्ट लेने की कोशिश उसने की है और वहाँ से उसने बाउंस बैक दे दिया है, बराबर। ये 200 ईएमए हमने क्यों चुना है आप लास्ट में देख सकते हो। बाटा जब 200 ईएमए के ऊपर आता है तो उसी तरह उसका एक हैबिट है, वो 200 ईएमए के आसपास अच्छा एक सपोर्ट लेने की कोशिश करके वहाँ से बाउंस बैक करता है। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे यहाँ पे लिया है, यहाँ पे लिया है सपोर्ट, यहाँ पे लिया है, यहाँ पे भी लिया है सपोर्ट, यहाँ पे दो, दो बार उसने सपोर्ट लिया है, यहाँ पे भी उसने सपोर्ट लिया है। और इसके नीचे आने के बाद में उसी ईएमए को उसने रेजिस्टेंस पे अच्छा खासा फेस किया था, तो फिर से एक बार वो 200 ईएमए के आसपास आपको बाउंस लेते हुए दिख रहा है। तो ये भी आप एक सपोर्ट के बाद जो बाउंस होने वाला है उसका आप लाभ उठा सकते हो और यहाँ से आपको छोटा स्टॉप लॉस मिलेगा और बड़ा टारगेट अपने को मिल सकता है। और एक इंडिकेटर है जिसका नाम है MACD, moving average convergence divergence. इसमें भी आपको नीचे आप देखोगे, ये नीचे आपको बुलिश क्रॉसओवर होता हुआ दिख रहा है। MACD में भी आपको बुलिश क्रॉसओवर यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा है, जो कि स्टॉक में तेजी के संकेत हमें दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, एक बार मैं इसको निकाल देता हूँ। अभी हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट के ऊपर क्या दिख रहा है वो देखेंगे। यहाँ पे ज्ञान एंड फिबोनाची टूल्स है, यहाँ पे हमें फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेना है और आप यहाँ से अगर फिबोनाची टूल ड्रॉ करते हो, ये मैं नीचे का पॉइंट ले रहा हूँ, यहाँ से लेकर के ये हाई तक, लो से लेकर के हाई तक मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करने के बाद आप देख सकते हो कि ये जो six one, zero point six one eight का जो लेवल है, ये गोल्डन फिबोनाची लेवल जो है वो यहाँ, यहाँ से स्टॉक बाउंस करते हुए आपको पास्ट में दिख रहा है। तो ये स्टॉक यहाँ से बाउंस करता है, मतलब ये टाइम क्या आपको दिखाई दे रहा है वो भी हम लोग देखेंगे। यहाँ से अगर हम लो से हाई तक अगर क्रॉस करते हैं तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट जो लेवल है 0.618, जिसको आप 61.8 भी कह सकते हैं, और उसी लेवल के ऊपर स्टॉक कंसोलिडेट करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है और वहाँ से उसने एक बार बाउंस करने की कोशिश की है। तो आप एक देख सकते हो कि यहाँ पे आपको इसी जगह पे आपको डेली में bullish engulfing मिल रही है, इसी जगह पे आपको वीकली bullish engulfing मिल रही है। यहाँ से स्टॉक ने फॉलिंग वेज का ब्रेकआउट भी दिया है, यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट एरिया से बाउंस करने की भी कोशिश की है। ये 200 ईएमए के ऊपर और उसके आसपास ही ट्रेड कर रहा है। MACD ने भी bullish crossover यहाँ पे दिया है और स्टॉक गोल्डन फिबोनाची लेवल जो कि 0.618 है वहाँ से बाउंस भी करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो आप ये मान के चल सकते हो कि यहाँ से स्टॉक में अच्छा रैली आने की कोशिश देखी जा सकती है। और एक बार मैं आपको और एक चीज़ दिखाई देता हूँ, दिखाई देगी इंटरेस्टेड। हम यहाँ पे फिर से EMA लगाएंगे, मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, जो कि हमने 200 का लगाया था। ये जब भी स्टॉक 200 मूविंग एवरेज के आसपास आता है तो आप एक देख सकते हो कि आपके पास अच्छा ट्रेड बन सकता है। आपको सिर्फ एक ट्रेंड लाइन का यूज़ करना है। यहाँ से आप लोग देख सकते हो कि आपको एक डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन को जब भी ये 200 मूविंग एवरेज के आसपास आके जब भी डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन को ये स्टॉक क्रॉस करता है तो आप छोटे रिस्क में अच्छा रिवार्ड का ट्रेड ढूंढ सकते हो। मैं आपको थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूँ। यहाँ से जब भी ये 200 मूविंग एवरेज के पास आता है और वहाँ से बाउंस लेता है बाटा इंडिया, वहाँ से आपको सिर्फ एक छोटी ट्रेंड लाइन डालनी है डाउनवर्ड और उससे क्रॉस होते ही आप उसमें लॉन्ग का ट्रेड ले सकते हैं। आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हो, इसने दो बार कोशिश की है यहाँ से उछलने की, तो आप यहाँ पे ये पॉइंट और ये पॉइंट मिला के आपको तीन रेजिस्टेंस छोटे मिल रहे हैं, एक दो और तीन। यहाँ से स्टॉक ने जब भी ब्रेकआउट दिया तो आपका स्टॉप लॉस छोटा बनता है और आपका ट्रेड बहुत ही अच्छा आपको बनते हुए दिखता है। यहाँ से भी आप एक बार फिर से देख सकते हो कि यहाँ से हमने एक छोटा ट्रेंड लाइन डाल दिया तो आपको यहाँ पे भी एक अच्छा ट्रेड मिल रहा है जो कि आपको बाटा इंडिया में अच्छा पैसा दे सकता था। यहाँ पे भी आपको, आपको यहाँ पे डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन तो मिलेगा नहीं, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि हमें यहाँ से ट्रेड मिल सकता है। तो मैं आपको एक मेरा एडवाइस रहेगा कि आपको ये ट्रेड स्किप करना है क्योंकि यहाँ पे रिस्क बड़ा हो रहा है और स्टॉप लॉस, सॉरी हाँ रिस्क और स्टॉप लॉस जो एक ही चीज़ है वो बड़े हो रहे हैं। रिवार्ड को हम बाद में देखेंगे, पहले हमारा स्टॉप लॉस छोटा होना चाहिए। अगर हमारा स्टॉप लॉस छोटा नहीं है और वो ट्रेड हमें नहीं लेना है।
आपको स्टॉप लॉस देखना है सिर्फ। अगर स्टॉप लॉस छोटा है तो आप समझ सकते हो कि आपका स्टॉप लॉस छोटा होने के बाद में टारगेट अपने आप ही बड़ा मिलता है, उसे देखने की ज़रूरत आपको नहीं रहेगी। यहाँ पे आपको ट्रेंड लाइन डाल के मैं दिखाता हूँ। ये ऊपर से एक ट्रेंड लाइन हमने डाल दिया तो एक 200 मूविंग एवरेज के आसपास ये उछलता हमें दिखाई दे रहा है और यहाँ से उसने उसका भी ब्रेकआउट दे दिया है। तो यहाँ पे आपका एक अच्छा खासा लॉन्ग का ट्रेड बनता है। आप आपका एनालिसिस खुद कीजिए। और मैं आपको यहाँ पे मुझे जो लेवल्स अच्छे लगते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा, आपका स्टॉप लॉस होगा one one seven six five के ऊपर, जो कि ये जो bullish engulfing कैंडल है उसके नीचे रहेगा, लो के नीचे। आपका एंट्री जो है इसका कलर हम लोग ग्रीन करेंगे और इसका एंट्री जो है वो करंट मार्केट प्राइस जो लास्ट सेशन का है one eight six nine point fifty वहाँ पे रहेगा। ये हो गया आपका एंट्री। और इसका टारगेट जो है, टारगेट को मैं येलो कलर दे देता हूँ। टारगेट जो है उसका रहेगा टू टू सिक्स जीरो, ठीक है। तो मैंने जो लास्ट वाला रेजिस्टेंस जो है उसको एज अ टारगेट रखा है। तो आप एक देख सकते हो यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा रिस्क रिवार्ड मिल रहा है वन एस टू फोर का। यहाँ पे आपको पाँच परसेंट का लॉस हो सकता है और बीस परसेंट का प्रॉफिट हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने एंट्री इस रेजिस्टेंस की वजह से, सॉरी यहाँ पे टारगेट मैंने इस रेजिस्टेंस की वजह से रखा है। अदरवाइज आप देख सकते हो जब भी ये 200 मूविंग एवरेज के आसपास आया है तो उसने वो उसका पिछले वाला जो रेजिस्टेंस है, जो ट्रेंड लाइन का फर्स्ट पॉइंट है, उसको क्रॉस करके वो बहुत ही अच्छा ऊपर गया है। तो आपको यहाँ पे भी देख सकते हो, यहाँ पे भी देख सकते हो और यहाँ पे भी देख सकते हो। तो ये तो कंफर्म है कि ये यहाँ तक जा सकता है।
और इसके ऊपर भी जाने की कोशिश इसकी रहेगी। तो आशा करता हूँ आपको ये bullish engulfing कैंडल का टेक्निकल एनालिसिस जो कि बाटा इंडिया के ऊपर हमने किया है वो अच्छा लगा होगा। अगर आज ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस और स्टॉक के वीडियोस आपको पसंद है तो आप मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you.